तो आज का हमारा वीडियो होने वाला है वाइपर के उपर क्योंकि नया डलवाना है अब देख सकते हैं यह तूड़ गया है पूरा तो नहीं जब चालू करते हैं न तो बहुत आवास करता है तो चलिए जा रहा है इसको नया डलवाने के लिए साफ ही करना पड़ेगा थोड़ा तो चलिए मैं पहले थोड़ा साफ कर लेता हूं गूड़ मॉर्निंग गाईज तो आज का वीडियो हमारा होने वाला है थार का वाइपर चेंज कराएंगे उसके उपर क्योंकि हम जा रहे हैं मिठा कड़ी क्योंकि इसका वाइपर ना यही रोड़ पे आगे जाना है लेफ साइड में एक शॉप है यही वह शॉप है जहां से हम पिछली बार करवाया था यही वाइपर चेंज कराना है तो चलते हैं अंदर इस तह शॉप हैशी बार कि अंदर आ एका है यही पर चाहँ बहुत बढ़िया और लिडी नोने लगाई दिया है पापर अफेक दीजी अब बढ़िया और लिडी नोने लिडी प्रॉपर लगा तो दिया ही है छोलो एक ही दक्के में दूनों सेट हो गया हमारा यह सर्कल से आप आएंगे न तो आपको यहां बड़ा सा कॉंप्लेक्स मिलेगा उसमें यह शॉप है और यह सीधा रोड जाएगा आपका लोगाडन तो चली अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर है तो अपने वाइपर अंदर लगा दिये है अभी सिगनल पर खड़ा है बस अब जाए रहे करके और मैंने आपको वीडियो में बताया कि कैसे लगता है वाइपर और यह वाइपर साड़े 300 में हुआ है अगर आपका कार उसके उपर डिपेंड करेगा पर मैक्सिमम साड़े 300 से 400 के असपस आ जाएगा यह बहुत कंपनी के लगाया है हमने तो ज़दा प्राइस तो होता न नहीं है तो ठीक है देख लेंगे और कितना है जोड़े सिगनल भी कुल गया है वापी सिगनल बंद होका है निकलते निकलते हैं वाइस मैं वापस आ चुका हूं और मैंने आपको वीडियो में बताया है साड़े 300 का वो डलवाया है तो कुछ था नहीं क्यूंकि ज़दा ट है तो थोड़ा दिक्कत करेगा आपको क्योंकि अगर सेट हो गया तो ठीक है नहीं हुआ तो आप रिप्लेस करना पड़ेगा और उसमें ऐसा भी होता है कि डैमेज आता है प्लस कि उसमें आपको एक बेजेंगे दो की जगा और एक खाली कवर आएगा क्योंकि मैंने काफी सारे किससे सुने है और ऐसे अंदर रिव्यू भी मैंने देखा था जिसका सबसे जदा रिव्यू था उसमें भी तो शूर कीजिए कि नस्दिक में कहीं आसपास में कहीं आपको गार ऐसे सरीस का सौप है तो वहां से आप पर्चेस कर लीजिए और वो खुद भी लगा के द अगर कोई सस्ता वाला भी आप डलवाते तो आपको साड़े तीन सो से भी कम हो जाएगा तो यही कुछ था यह वीडियो में तो चलिए मिलेंगे नए वीडियो के साथ बाबाई